जय हिंद दोस्तों, स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। तो चलिए दोस्तों, आज से देखते हैं हम लोग eduteria 5000 प्लस प्लस प्रश्नों का संग्रह जो देख रहे हैं, इसमें से आज हम लोग पंद्रह पंद्रहवा सेट देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है कि किसी राज्य का राज्यपाल किसके प्रति उत्तरदायी होता है? किसी राज्य का राज्यपाल जो होता है किसके प्रति उत्तरदायी होता है? ऑप्शन है राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, विधानमंडल और मुख्यमंत्री। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा राष्ट्रपति। सही उत्तर क्या हो जाएगा? राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होता है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा शहरी स्थानीय शासन को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया? तो शहरी स्थानीय शासन को संवैधानिक दर्जा जो प्रदान किया गया था वह किया गया आपका चौहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम के तहत। तिहत्तरवां के तहत तिहत्तरवां जो संविधान संशोधन हुआ था इसमें ग्रामीण को दिया गया था, चौहत्तरवां में शहरी स्थानीय शासन को। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन मुद्रास्फीति के कारण लाभ की स्थिति में होते हैं? निम्न में से कौन मुद्रास्फीति के कारण लाभ की स्थिति में होते हैं? ऑप्शन है ऋणी, व्यापार वर्ग और ऋणदाता। तो इसका जो सही उत्तर होगा ऋणी और ऋणी और जो व्यापारी वर्ग होते हैं वह लाभ की स्थिति में होते हैं। ऑप्शन नंबर जो हो जाएगा सी, एक और दो सही हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि मनुष्य में ब्लू बेबी सिंड्रोम किसकी अधिकता के कारण होता है? मनुष्य में ब्लू बेबी सिंड्रोम जो होता है वह जो होता है वह नाइट्रेट की नाइट्रेट की अधिकता के कारण ब्लू बेबी सिंड्रोम हो जाता है। और वहीं कैडमियम की जब होगा, कैडमियम कैडमियम की अधिकता हो जाएगी तो इताई इताई रोग हो जाता है। अगला प्रश्न है कि पीयूष ग्रंथि का नियंत्रक है। पीयूष ग्रंथि जो मस्तिष्क में पाया जाता है, 0.6 ग्राम इसका भार होता है, ठीक है, या इसका नियंत्रक कौन होता है? तो पीयूष ग्रंथि का जो नि, का नियंत्रक है हाइपोथैलेमस ग्रंथि है, हाइपोथैलेमस ग्रंथि है। नेक्स्ट प्रश्न है कि इंडियन लीग किनके द्वारा स्थापित किया गया था? इंडियन लीग की स्थापना शिशिर कुमार घोष के द्वारा किया गया था। शिशिर कुमार घोष के द्वारा इंडियन लीग की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट प्रश्न है कि भारत में दास प्रथा पर प्रतिबंध लगाने की अनुशंसा कब की गई? भारत में दास प्रथा पर प्रतिबंध 1843 ईस्वी में Lord Ellenborough Lord Ellenborough governor general था, उसी के सिफारिश या अनुशंसा जो भी कहिए पर प्रतिबंध लगाने की बात कही गई। और 1843 ईस्वी से लॉर्ड एलनबरो के समय से ही भारत में 1843 में ही रविवार की छुट्टी भी प्रारंभ की गई। अगला प्रश्न है कि वेलोड्रम वेलोड्रम का संबंध किस खेल से है? वेलोड्रम का जो संबंध है वह साइकिलिंग से है, साइकिलिंग से। वेलोड्रम का संबंध साइकिलिंग खेल से है। अगला प्रश्न है कि मेंडलीव के द्वारा बनाए गए आवर्त सारणी में दीर्घ आवर्त की संज्ञा किस आवर्त को दिया गया है? दीर्घ आवर्त की संज्ञा जो दिया गया है वह चौथा, चौथा, पांचवा और छठा, चौथा, पांचवा और छठा, यानी ऑप्शन नंबर सी एक, तीन और चार को दीर्घ आवर्त की संज्ञा दी गई है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? ग्राम पंचायतों का गठन अनुच्छेद 40 सही है, समान नागरिक संहिता अनुच्छेद 44 ये भी सही है, अनुच्छेद बयालीस, काम की न्यायसंगत और मनोवच-, मनोविचित दशाओं का तथा प्रसूति सहायता में उपबंध अनुच्छेद बयालीस ये भी सही है, जबकि अनुच्छेद इक्यावन कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण दिया हुआ है, यहाँ एक गलत दिया हुआ है, यहाँ पर अनुच्छेद पचास में यह बात कही गई है। अनुच्छेद इक्यावन में अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की व्यवस्था की गई है। ऑप्शन नंबर डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि पसीने की ग्रंथियों का मुख्य कार्य क्या है? पसीने की ग्रंथियों का मुख्य कार्य जो है वह क्या करता है? तो शरीर के तापमान को नियंत्रित करता है, शरीर के तापमान पर नियंत्रण करता है। अगला प्रश्न है कि मनुष्य के शरीर में सबसे बड़ी जो कोशिका होती है कौन होती है? सर, मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी जो कोशिका होती है वह तंत्रिका कोशिका होती है, सबसे बड़ी तंत्रिका कोशिका होती है। अगला प्रश्न है कि सिंधु घाटी सभ्यता भारत की सर्वाधिक प्राचीन सभ्यता है। निम्नलिखित में से कौन सा स्थल सिंधु घाटी सभ्यता का भारत में सबसे बड़ा स्थल है? तो भारत में पूछे तो सबसे बड़ा राखीगढ़ी हो जाएगा, राखीगढ़ी सबसे बड़ा, और पूरे ऐसे ओवरऑल पूछे तो मोहनजोदड़ो सबसे बड़ा हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति मुख्यतः किन कारण से असफल रही थी? तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो हुई थी वह जो असफल रही थी, नेतृत्व का अभाव था, ठीक है, किसी समान योजना और केंद्रीय संगठन की कमी थी, इसके प्रभाव, इसका प्रभाव सीमित क्षेत्र तक था, उपयुक्त में से सभी, यह सभी कारण इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किस गवर्नर जनरल के काल में सिंध का विलय ब्रिटिश साम्राज्य में किया गया? किस गवर्नर जनरल के काल में सिंध का विलय ब्रिटिश साम्राज्य में किया गया? तो यह किया गया था लॉर्ड एलनबरो के ही समय में, लॉर्ड एलनबरो के ही समय में। और सिंध पर जो विजय, विजय के विषय में नेपियर ने कहा था कि वह अफगानी पूछ थी, ठीक है, ये भी बात याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि इनसाइडर ट्रेडिंग का अर्थ क्या होता है? तो इनसाइडर ट्रेडिंग का अर्थ शेयर बाजार से है, इनसाइडर ट्रेडिंग का संबंध शेयर बाजार से है। अगला प्रश्न है कि एल के झा समिति का संबंध किससे है? एल के झा समिति का संबंध जो है वह अप्रत्यक्ष कर से है। पर जो कर होता है टैक्स दो प्रकार का होता है, अप्रत्यक्ष कर और प्रत्यक्ष कर, ठीक है। तो एल के झा समिति का संबंध अप्रत्यक्ष कर से है। अगला प्रश्न है कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के निम्नलिखित में से किस समिति के अध्यक्ष थे? तो यह थे प्रक्रिया नियम, नियम समिति, संचालन समिति और वित्त एवं कर्मचारी समिति, ये सभी इसका सही उत्तर हो जाएगा, सभी के यह अध्यक्ष थे। अगला प्रश्न है कि जारा दृष्टि दोष के निवारण के लिए किस लेंस का प्रयोग किया जाता है? जारा दृष्टि दोष के निवारण के लिए किस लेंस का प्रयोग किया जाता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा बाईफोकल लेंस, बाईफोकल लेंस का प्रयोग करते हैं, बाईफोकल लेंस का प्रयोग करते हैं। अगला प्रश्न है, कर्क रेखा निम्नलिखित में से किस देश से होकर नहीं गुजरती है? कर्क रेखा निम्नलिखित में से किस देश से होकर नहीं गुजरती है? तो ऑप्शन है बहामास, लीबिया, यूएई, ब्राजील। तो यह ब्राजील से होकर नहीं गुजरती है, कर्क रेखा ब्राजील से होकर नहीं गुजरती है और कर्क रेखा भारत से होकर गुजरती है, ये बात याद रखिए, और भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है और साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश को कर्क रेखा कहते हैं और कर्क रेखा पर बसा शहर रांची शहर है, याद रखिएगा दोस्तों।
अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान की छठी अनुसूची में जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन के प्रावधान है। छठी अनुसूची में जो है अनुसूची बारह को है, याद रखिएगा, ठीक है दोस्तों, जिसमें से छठी अनुसूची में जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन का प्रावधान है। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य इस अंतर या सूची के अंतर्गत नहीं आता है? तो दोस्तों असम, मेघालय, मणिपुर, त्रिपुरा ऑप्शन में है, तो मणिपुर इसके अंतर्गत नहीं आता है, जबकि असम, मेघालय, त्रिपुरा आता है। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से संबंधित कथनों को सुमेलित करना है दोस्तों। डिजरैली है एक तरफ, मतलब एक तरफ व्यक्ति एक तरफ कथन है, तो कौन क्या कहा था? तो डिजरैली जो बोला था कि अठारह सौ सत्तावन का जो क्रांति था ना, यह एक राष्ट्रीय विद्रोह था, राष्ट्रीय विद्रोह था। T R Holmes, T R Holmes बोला था कि यह जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुआ यह बर्बरता और सभ्यता का युद्ध था, टी आर होम्स ने कहा था। B D Savarkar, B D Savarkar इसको प्रथम स्वतंत्रता संग्राम बोला था, ठीक है। और कर्नल रिज, कर्नल रिज के द्वारा धर्मान, धर्मांधों का ईसाइयों के विरुद्ध युद्ध था, यह, यह कर्नल रिज ने कहा था। ऑप्शन नंबर इसका सी सही मिलान है। अगला प्रश्न है कि वर्ष 1946 के कैबिनेट मिशन तीन कैबिनेट मंत्रियों से गठित था, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन इसका सदस्य नहीं था दोस्तों? तो बताना है कि पैथ्रिक लॉरेंस, पैथ्रिक लॉरेंस तो ये कैबिनेट मिशन का अध्यक्ष ही था, जॉन साइमन, स्टेफर्ड क्रिप्स और ए बी अलेक्जेंडर। तो दोस्तों जॉन साइमन जो था ना, या साइमन कमीशन का जो उसमें आया था, ये जॉन साइमन साइमन कमीशन का अध्यक्ष था, न कि कैबिनेट मिशन का, ठीक है। तो पैथ्रिक लॉरेंस, स्टेफोर्ड क्रिप्स और ए बी अलेक्जेंडर यह था, जबकि जॉन साइमन नहीं था। साइमन कमीशन का गठन उन्नीस सौ सत्ताईस में हुआ था, भारत में यह अट्ठाईस में आया था, इसलिए उसको व्हाइट कमीशन के नाम से भी जाता है, क्योंकि सभी उसमें अंग्रेज अध्यक्ष थे, इसलिए भारतीयों ने उसका विरोध किया था। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन सी जलधारा प्रशांत महासागर की ठंडी जलधारा है, ठीक है। एक गर्म जलधारा होता है, एक ठंडी जलधारा होता है, तो उसी, उसी में से आपको बताना है कि प्रशांत महासागर की इसमें से ठंडी जलधारा कौन है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा लेब्राडोर। लेब्राडोर जो हो जाएगा यह ठंडी जलधारा है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सिकंदर का समकालीन था? सिकंदर का समकालीन यानी समान काल में भी वह शासन किया हो, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा घनानंद। कौन हो जाएगा? घनानंद हो जाएगा, घनानंद, ठीक है। और घनानंद जो था यह नंद वंश का अंतिम शासक था, याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट प्रश्न है कि गया अधिवेशन 1922 में किस परिवर्तनवादी नेताओं ने त्यागपत्र दे दिया था? तो जो गया अधिवेशन जो हुआ था 1922 में, उसमें से किस किस परिवर्तनवादी नेताओं ने त्यागपत्र दिया था? तो इसमें से त्यागपत्र दिया था चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू, चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू। ऑप्शन नंबर इसका हो जाएगा बी हो जाएगा, दो और तीन इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, यदि कोई यदि कोई संसद सदस्य सदन के अनुमति के बिना सदन की सभी बैठकों से कितने दिनों तक अनुपस्थित रहेगा तो वह, वह सदन उसका पद रिक्त घोषित कर सकता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा साठ दिन। कहीं कहीं ऑप्शन रहता है दोस्तों दो महीना, दो महीना नहीं, याद रखिएगा दोस्तों, अगर दो महीना के अंदर में अगर एक बार भी अगर सदन में जा चला जाता है तो यह फिर नियम खत्म हो जाता है। तो इसलिए लगातार वह साठ दिन अगर वह नहीं जाता है तो वह क्या होगा, उसका पद रिक्त घोषित कर दिया जाएगा।
अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिनिधित्व का सिद्धांत अथवा प्रतिरूप नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिनिधित्व का सिद्धांत अथवा प्रतिरूप नहीं है? तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा सर्वसम्मति। सर्वसम्मति जो है वह प्रतिनिधित्व का सिद्धांत अथवा प्रतिरूप नहीं है। अगला प्रश्न है कि विश्व बाजार में यदि किसी देश की मुद्रा की आपूर्ति की अपेक्षा मांग अधिक है तो उस मुद्रा को क्या कहेंगे? तो दोस्तों विश्व बाजार में यदि देश की मुद्रा की आपूर्ति की अपेक्षा अगर मांग ही अधिक हो गया तो उस मुद्रा को दुर्लभ मुद्रा कहते हैं। क्या कहते हैं? दुर्लभ मुद्रा कहते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र होता है। प्लास्टर ऑफ पेरिस का जो रासायनिक सूत्र होता है वह C S O four half H two O होता है। और वहीं पर अगर C S O four two H two हो जाए तो यह जिप्सम का फॉर्मूला हो जाएगा, जिप्सम हो जाएगा, याद रखिए जिप्सम का सूत्र हो जाएगा। C S O four two H two O तो gypsum, C S O four half H two O तो प्लास्टर ऑफ पेरिस हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि मानव शरीर में पित्त रस का निर्माण कहाँ होता है? तो मानव शरीर में पित्त रस का जो निर्माण होता है वह यकृत में होता है, और यह गिरता कहाँ है? तो पित्ताशय में गिरता है। इसीलिए कहा गया है कि पित्त का पक्वाशय में गिरना प्रतिवर्ती क्रिया कहलाता है। इसका खोज मार्शल हॉल के द्वारा किया गया था दोस्तों, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि निम्नांकित में से कौन सा असत्य फल का उदाहरण है? निम्नांकित में से कौन सा असत्य फल का उदाहरण है? एक तरफ सेब है, एक तरफ नाशपाती है, एक तरफ अंगूर है, एक तरफ केला है। तो असत्य फल का आपको बताना है, असत्य फल का उदाहरण आपको बताना है दोस्तों। तो इसमें से सेब और नाशपाती जो है असत्य फल का उदाहरण है। सेब और नाशपाती एक और तीन, ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों असत्य फल जिसका निर्माण बीजांड से होता है, ठीक है, वो असत्य फल कहलाता है। जिसका निर्माण अंडाशय से होता है वो सत्य फल कहलाता है, ये भी बात याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन सा पादप हार्मोन है? दोस्तों पादप हार्मोन के बारे में पूछ रहा है, तो पादप हार्मोन इसमें से हो जाएगा सभी के सभी, एस, एस, एब्सिसिक अम्ल, जिब्रेलिन्स, ऑक्सिन्स और साइटोकाइनिन, यह सभी ये क्या है? पादप हार्मोन है, पादप हार्मोन है। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में किस सब्जियों का जड़ खाया नहीं जाता है? तो इसमें से किसका जड़ नहीं खाया जाता है दोस्तों बताना है। आलू है, चुकंदर है, गाजर है, शलजम है। तो आलू का तना खाया जाता है दोस्तों, तो इसमें से बताना था आपको। तो यहाँ पर आलू ही ऑप्शन और पहले ही पकड़ा गया, तो ठीक है, आलू का तना खाते हैं, ठीक है, तो इसलिए यह इसका जड़ नहीं खाते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि सल्फ्यूरिक अम्ल बनाने की संपर्क विधि में किसका उपयोग उत्प्रेरक के रूप में किया जाता है? सल्फ्यूरिक अम्ल बनाने की संपर्क विधि में किसका उपयोग उत्प्रेरक के रूप में किया जाता है? तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा उत्प्रेरक के रूप में प्लेटिनम के चूर्ण का प्रयोग करते हैं, प्लेटिनम के चूर्ण का प्रयोग करते हैं। अगला प्रश्न है कि सूची एक का सूची दो से मिलान करना है, ठीक है। यहाँ पर आवेग है, कार्य है, दाब है, बल है, ठीक है। तो एक तरफ राशि है, एक तरफ उसका मात्रक दिया हुआ है, तो आवेग है। तो आवेग जो होता है ना, आवेग का जो मात्रक होता है वह न्यूटन सेकेंड होता है। क्या होता है? न्यूटन सेकेंड। आवेग का मात्रक न्यूटन सेकेंड होता है। कार्य का जो होता है वह जूल होता है। सीजीएस में अर्ग भी होता है, याद रखिएगा। दाब का पास्कल होता है, तो दाब जो होता है दाब को पास्कल में न्यूटन पर मीटर स्क्वायर बोलते हैं, याद रखिएगा दोस्तों। दाब को, दाब को अगर पास्कल जहां नहीं लिया है तो पास्कल न्यूटन पर मीटर स्क्वायर के बराबर होता है। और बल जो हो जाएगा, बल का मात्रक न्यूटन, और सीजीएस में पूछे तो डाइन हो जाएगा, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर इसका ए सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि लोलक की जो काल अवधि जो होती है किस पर निर्भर करती है? लोलक की जो काल अवधि टाइम पीरियड होती है किस पर निर्भर करती है? तो दोस्तों फॉर्मूला याद रखिएगा, T is equal to two pi root under L by G. तो देखिए दोस्तों ये टू पाई तो यह कांस्टेंट है, यहाँ पर मान किस पर निर्भर करता है? लंबाई और गुरुत्वीय त्वरण पर। तो यहाँ पर ऑप्शन लंबाई है तो लंबाई राइट आंसर हो जाएगा। लंबाई बढ़ेगा तो टाइम, मतलब इसका लंबाई प्रोपोर्शनल है और गुरुत्वीय त्वरण इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, याद रखिएगा दोस्तों। अगला प्रश्न है कि प्रकाश की प्रकृति होती है, जो प्रका-, प्रकाश है, प्रकाश की प्रकृति तरंग एवं कण दोनों के समान होती है, तरंग एवं कण दोनों के समान होती है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? इसमें से बताना है कौन गलत है दिया हुआ है। महावीर मोलम राष्ट्रीय उद्यान गोवा में है, यह सही है। रानी की रानी झ-, रानी झांसी मरीन राष्ट्रीय उद्यान अंडमान निकोबार में है, यह भी सही है। काउंसलिंग नेशनल पार्क अरुणाचल प्रदेश में, काउंसलिंग सॉरी काउंसलिंग नहीं है, माउलिंग, माउलिंग नेशनल पार्क जो है यह अरुणाचल प्रदेश में है। और इंटाकी नेशनल पार्क जो है या जो इंटाकी मणिपुर में दिया हुआ है यह आपका गलत है। इंटाकी नेशनल पार्क मणिपुर में दिया हुआ है, यह गलत है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? कौन इसमें से सही सुमेलित नहीं है? तो एक तरफ डाउन्स है, तो जो डाउन्स है यह उष्णकटिबंधीय घास का मैदान है, स्टेपिज शीतोष्ण कटिबंधीय घास का मैदान है, सेलवास उष्णकटिबंधीय उष्णकटिबंधीय वन है, टैगा, टैगा शीतोष्ण कटिबंधीय वन है। तो इसमें सबको बताना है कौन इसमें से सही सुमेलित नहीं है। तो दोस्तों जो डाउन्स है वह उष्णकटिबंधीय घास का मैदान नहीं है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन सही सुमेलित नहीं है? अलमाटी बांध, अलमाटी बांध जो है कृष्णा नदी पर सही है, गांधी सागर बांध जो है चंबल नदी पर, यह भी सही है, सरदार सरोवर बांध नर्मदा नदी पर, जबकि इडुकी जो बांध है या कावेरी दिया हुआ है गलत है, यह हो जाएगा पेरियार नदी पर है, पेरियार नदी पर है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा देश एक स्थलरुद्ध देश है? स्थलरुद्ध देश है तो इसमें से ऑप्शन है बेल्जियम, हंगरी, रोमानिया और यूक्रेन। तो स्थलरुद्ध देश हंगरी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है कि भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं, कहाँ से हुए हैं? तो यह हुआ है लहुरा देव से, लहुरा देव से। भारतीय उपमहाद्वीप के महाद्वीप में कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य जो प्राप्त हुए हैं वह लहुरा देव से प्राप्त हुए हैं। अगला प्रश्न है कि सिंधु घाटी सभ्यता में मिट्टी से बने हल के प्रतिरूप किस जगह से मिले हैं? तो सिंधु घाटी सभ्यता में मिट्टी से बने हल के प्रतिरूप जो मिले हैं वह बनवाली से मिले हैं, बनवाली से मिले हैं। अगला प्रश्न है कि ईसा की छठी शताब्दी में, ईसा की छठी शताब्दी में प्रारंभ में भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली नगर राज्य कौन था? तो ईसा के छठी शताब्दी में प्रारंभ में भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली नगर राज्य जो था वह था आपका मगध, इस राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि जैन धर्म में महावीर के द्वारा ज्ञान प्राप्ति को क्या कहा गया? तो कैवल्य कहा गया। कैवल्य का मतलब होता है पूर्ण ज्ञान, याद रखिएगा। जैन धर्म में महावीर के द्वारा ज्ञान प्राप्ति को कैवल्य कहा गया। कैवल्य ऐसे पूछा जाता है कैवल्य का संबंध किस धर्म से है? तो जैन धर्म, याद रखिएगा दोस्तों। अगला प्रश्न है कि लिंगराज मंदिर की नींव डाली थी। लिंगराज मंदिर की नींव अयाति केसरी के द्वारा डाली गई थी, जो कहाँ है? भुवनेश्वर में है। नेक्स्ट प्रश्न है, कांग्रेस के किस अधिवेशन में पहली बार मौलिक अधिकारों से संबंधित प्रस्ताव पारित किए गए थे? तो मौलिक अधिकार से संबंधित प्रस्ताव कराची अधिवेशन में 1931 में पारित किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न है कि हॉट मनी शब्द का उपयोग किसके लिए किया जाता है? तो हॉट मनी शब्द का जो उपयोग होता है वह विदेशी पोर्टफोलियो निवेश में किया जाता है, उसी को हॉट मनी कहते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन बिम्स्टेक का सदस्य राष्ट्र नहीं है? तो बिम्स्टेक में श्रीलंका, थाईलैंड, म्यांमार है, जबकि मालदीव इसका सदस्य देश नहीं है। चलिए कुछ देखते हैं स्मरणीय तथ्य। खिलजी वंश, खिलजी वंश के संस्थापक जलालुद्दीन फिरोज खिलजी को माना जाता है। जलालुद्दीन जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के बाद अलाउद्दीन खिलजी हुआ के समय इस वंश का सर्वाधिक विस्तार हुआ। अलाउद्दीन खिलजी ने पहली बार सैनिकों को नगद वेतन की प्रथा शुरुआत की और एवं अस्थायी सेना की नींव डाली। अलाउद्दीन खिलजी ने ही घोड़ा दागने एवं सैनिकों का हुलिया लिखने की प्रथा की शुरुआत की। अलाउद्दीन खिलजी ने ही मूल नियंत्रण प्रणाली प्रथा की भी शुरुआत की। और अलाउद्दीन खिलजी ने ही सीरी का किला, सीरी का किला, अलाई दरवाजा एवं हजार खंभा महल का भी निर्माण करवाया। इसने स्वयं को सिकंदर एसानी के उपाधि से विभूषित किया और इसी के समय में भू राजस्व की दर उपज का एक बटा दो यानी पचास प्रतिशत हुआ करती थी। और दक्षिण भारत विजय हेतु अलाउद्दीन खिलजी ने मलिक काफूर को नियुक्त किया था। और अलाउद्दीन खिलजी के मृत्यु के बाद कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी दिल्ली के सिंहासन पर बैठा। और मुबारक खिलजी जो था वह नग्न स्त्री एवं पुरुषों की संगत उसको पसंद थी, इसलिए चलिए दोस्तों 16 नंबर सेट देखते हैं। The fractured Himalaya India Tibet China उन्नीस सौ उनचास टू बासठ पुस्तक के लेखक कौन है? The fractured Himalaya India Tibet China उन्नीस सौ उनचास टू बासठ पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा option number A Nirupama Rao हो जाएगा। निरुपमा राव के द्वारा यह पुस्तक लिखी गई है। नेक्स्ट प्रश्न है, कुल्लू घाटी किसके मध्य में स्थित है? कुल्लू जो घाटी है वह धौलाधर और पीर पंजाल के बीच में स्थित है। कुल्लू घाटी हिमाचल प्रदेश में है जो धौलाधर और पीर पंजाल के बीच में स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न है कि दिए गए प्रश्नों का सही मिलान करना, एक तरफ पतन है एक तरफ राज है, तो भटकल, जो भटकल है वह कर्नाटक में है। भटकल जो है पतन है, पोर्ट है, कर्नाटक में है। एलेपी, एलेपी केरल में है। काकीनाडा, काकीनाडा जो है वह आंध्र प्रदेश में है, जबकि तूती को, तूतीकोरिन तमिलनाडु में है। तो इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही उत्तर। अगला प्रश्न है, कपास के उत्पादन के लिए उपयुक्त मिट्टी कौन सी मानी जाती है? कपास के उत्पादन के लिए उपयुक्त जो मिट्टी मानी जाती है वह कौन सी है? तो यह काली मिट्टी है, काली मिट्टी। नेक्स्ट प्रश्न है कि दिए गए विकल्पों में से कौन सा राज्य नर्मदा नदी घाटी का भाग नहीं है? नर्मदा नदी घाटी का भाग नहीं है, तो इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा राजस्थान। नेक्स्ट प्रश्न है कि दिए गए विकल्पों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? स्वर्ण क्रांति, स्वर्ण क्रांति जो बता रहा है कि फल उत्पादन, नीली क्रांति उर्वरक और पीली क्रांति अंडा, तो इसमें से बताना है कौन सही सुमेलित नहीं है। तो दो और तीन जो है, दो और तीन यह सही नहीं है, जबकि स्वर्ण क्रांति बागवानी से है, फल उत्पादन से सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि भारत में कृषि को प्रभावित करने वाला मौसम का सबसे महत्वपूर्ण तत्व कौन सा होता है? तो इसमें से वृष्टि हो जाएगा, वृष्टि इसका सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों यहाँ बता दें कि नीली क्रांति जो होता है वह मत्स्य से होता है और पीली क्रांति जो होता है वह तिलहन से होता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि पृथ्वी के उद्गम की नेबुलर परिकल्पना किसने की थी? तो पृथ्वी के उद्गम की नेबुलर परिकल्पना जो की थी वह इमैनुएल कॉन्ट के द्वारा किया गया था, इमैनुएल कॉन्ट के द्वारा किया गया था। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित विकल्पों में से किसका मिलान सही नहीं है? निम्नलिखित विकल्पों में से किसका मिलान सही नहीं है? तो यह हो जाएगा दुधवा राष्ट्रीय उद्यान जो छत्तीसगढ़ दिया हुआ है, जो दुधवा राष्ट्रीय उद्यान उत्तर प्रदेश में है, यही इसका मिलान सही नहीं है, जबकि काजीरंगा असम में है, घाना राजस्थान में, कान्हा मध्य प्रदेश में है। नेक्स्ट प्रश्न है कि रामसर सम्मेलन संबंधित है। रामसर सम्मेलन जो ईरान में हुआ था, ईरान देश में हुआ था रामसर सम्मेलन 1971 में, जिसका संबंध जो है वह आर्द्र भूमि से है। किससे है? आर्द्र भूमि से है। नेक्स्ट प्रश्न है कि दिए गए विकल्पों में कौन वैश्विक तापन के लिए उत्तरदायी नहीं है? वैश्विक तापन के लिए उत्तरदायी इसमें से कौन नहीं है?
तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा आर्गन। आर्गन जो है वैश्विक तापन के लिए उत्तरदायी नहीं है, जबकि जलवाष्प और मीथेन है। नेक्स्ट प्रश्न है कि यदि किसी वस्तु की मांग की ऋणात्मक आय लोच है और धनात्मक मूल्य लोच है तो यह वस्तु किस प्रकार की होगी? तो धनात्मक किसी वस्तु की मांग ऋणात्मक आय लोच है और धनात्मक मूल्य लोच है तो इस प्रकार की जो वस्तुएं होगी उसको क्या बोलेंगे? तो उसको निम्न स्तरीय वस्तु बोलेंगे, निम्न स्तरीय वस्तु बोलेंगे। अगला प्रश्न है, किसी देश की राष्ट्रीय आय का निर्धारण करने के लिए निम्न में से कौन सी पद्धति प्रयोग में नहीं लाई जाती है? किसी देश की राष्ट्रीय आय का निर्धारण करने के लिए निम्न में से कौन सी पद्धति उपयोग में नहीं लाई जाती है? तो इसमें जो निवेश पद्धति है वह नहीं लाई जाती है, जबकि मिश्रित उत्पादित उत्पादन पद्धति आय पद्धति लाई जाती है, निवेश पद्धति नहीं लाई जाती है। अगला प्रश्न है कि दिए गए विकल्पों में किस पंचवर्षीय योजना की अवधि चार वर्ष की थी? तो जो पांचवी पंचवर्षीय योजना थी जिसकी अवधि चार वर्ष के चौहत्तर से अठहत्तर तक ही था। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से निम्नलिखित को सूची एक को सूची दो से मिलान करना है दोस्तों। एक तरफ आपका भौतिक राशि है, दूसरी तरफ मात्रक है। दोस्तों त्वरण, तो त्वरण का जो मात्रक होता है वो मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है, मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है, एक्सेलरेशन मीटर पर सेकंड स्क्वायर। और इसी में ऋणात्मक जो त्वरण होता है उसको मंदन कहते हैं, इसका भी मात्रक मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है। बल, तो बल का होता है न्यूटन, बल का क्या होता है न्यूटन, बल का मात्रक जो होता है वह न्यूटन होता है, बल का न्यूटन होता है। कार्य का जूल होता है और आवेग का न्यूटन पर न्यूटन सेकेंड होता है, न्यूटन नहीं, न्यूटन पर नहीं, न्यूटन सेकेंड होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, किसी लटके हुए कालीन को जब छड़ी से पीटा जाता है तो धूल के कण उससे बाहर निकल जाते हैं, कारण क्या है? तो इसका कारण है जड़त्व के कारण, लॉ ऑफ इनर्शिया, प्रथम नियम, गति का प्रथम नियम। अगला प्रश्न है कि सर्वार्थिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक का मान होता है, सर्वार्थिक यानी कैपिटल जी का मान आपसे पूछ रहा है छः दशमलव छः सात गुना दस के पावर माइनस ग्यारह न्यूटन मीटर स्क्वायर पर के जी स्क्वायर। सब में मान देख लीजिए दोस्तों, इसका मात्रक भी याद रखिएगा, न्यूटन मीटर स्क्वायर पर के जी स्क्वायर होता है। इसका मान जो दिया था यह सत्रह सौ अंठानवे ईस्वी में हेनरी कैवेंडिश के द्वारा दिया गया था, याद रखिएगा दोस्तों। अगला प्रश्न है कि सर्वाधिक प्रत्यास्थता वाला पदार्थ निम्नलिखित में से कौन है? तो सर्वाधिक प्रत्यास्थता, प्रत्यास्थता का मतलब होता है कि एक अंतिम सीमा तक जाकर फिर उसको छोड़ने पर प्रारंभिक सीमा में आ जाए, ठीक है, तो उसी को प्रत्यास्थता कहते हैं, इलेक्ट्रिसिटी जिसको बोलते हैं। तो इसमें से बताना है कौन हो जाएगा इसका सबसे ज़्यादा है, तो सबसे ज़्यादा हो जाएगा क्वार्ट्ज, क्वार्ट्ज जो हो जाएगा यह सर्वाधिक प्रत्यास्थ वाला पदार्थ है। नेक्स्ट प्रश्न है कि विशिष्ट ऊष्मा स्पेसिफिक हीट के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो स्पेसिफिक हीट के बारे में विशिष्ट ऊष्मा पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर नहीं करती है, करती है, यही अब ऑप्शन नंबर ए ही इसका सही उत्तर हो गया। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन एरोसोल का उदाहरण नहीं है? तो एरोसोल का उदाहरण इसमें से जल में तेल हो जाएगा, जल में तेल जो है वह एरोसोल का उदाहरण नहीं है।
अगला प्रश्न है कि सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके सही उत्तर को चुनना है। तो इसमें से आपको बताना है कि कौन इसमें से सही उत्तर है। तो देखिए दोस्तों, न्यूट्रॉन, तो न्यूट्रॉन की खोज जेम्स चैडविक के द्वारा किया गया था, जेम्स चैडविक के द्वारा। इलेक्ट्रॉन का खोज, इलेक्ट्रॉन का जे जे थॉम्सन, इलेक्ट्रॉन का खोज जे जे थॉम्सन के द्वारा किया गया था। प्रोटॉन, प्रोटॉन का गोल्डस्टीन के द्वारा किया गया था। और वहीं पर परमाणु नाभिक ई रदरफोर्ड के द्वारा इसका खोज किया गया था। ठीक है, ऑप्शन नंबर चार इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि सोडियम के एक परमाणु में कोर इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होती है? सोडियम एन ए होता है। सोडियम के एक कोर परमाणु में कोर इलेक्ट्रॉन की जो संख्या होती है वह दस होती है। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन हाइड्रा अम्ल के उदाहरण है? हाइड्रा अम्ल के उदाहरण इसमें से एच सी एल हो जाएगा, जिसको हाइड्रोक्लोरिक अम्ल कहते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि बॉयल्स, चार्ल्स एवं एवोगाद्रो के द्वारा प्रतिपादित गैसीय नियमों का संयुक्त रूप क्या कहलाता है? तो जब तीनों बॉयल्स, चार्ल्स और एवोगाद्रो का जो प्रतिपादित के द्वारा गैसीय नियम है, ये तीनों को मिला देंगे तो उसको कौन सा नियम कहेंगे? तो आदर्श गैस नियम कहते हैं, आदर्श गैस नियम कहते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि जीवाणु विज्ञान का जनक किसे माना जाता है? तो जीवाणु विज्ञान का जनक जो माना जाता है वह लुइस पाश्चर को माना जाता है, लुइस पाश्चर को माना जाता है, लुइस पाश्चर को माना जाता है। और सूक्ष्म जीवाणु विज्ञान का कहेगा तो सूक्ष्म जीवाणु विज्ञान का जनक लीवेनहॉक को कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न है कि माइटोकॉन्ड्रिया का रासायनिक संगठन में निम्नलिखित में से किसका मात्रा सर्वाधिक होता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया का रासायनिक संगठन में निम्नलिखित में से किसकी मात्रा सर्वाधिक होती है? तो यह होती है प्रोटॉन की होती है, प्रोटीन के मात्रा सबसे ज्यादा होती है, प्रोटीन। चलिए दोस्तों सेट नंबर सोलह देखते हैं। पहला प्रश्न है कि द फ्रैक्चर्ड। अगला प्रश्न है कि प्लाज्मा के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? तो प्लाज्मा के संबंध में यह रक्त का तरल मैट्रिक्स है, सही है। यह रंगहीन होता है, यह भी सही है। इसमें रक्त कणिकाएं होती है, यह सही नहीं है। इनमें इन इसमें फाइब्रोजिन प्रोटीन पाई जाती है, भी सही है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि हेपेटाइटिस भी एक संचारी रोग है जो मुख्य रूप से किस अंग को संक्रमित करता है? तो हेपेटाइटिस बी एक संचारी रोग है जो मुख्य रूप से किसको संक्रमित करता है? तो यह यकृत को करता है, यकृत लीवर को करता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन सा मस्तिष्क का मुख्य सोचने वाला भाग है? निम्नलिखित में से कौन सा मस्तिष्क का मुख्य सोचने वाला भाग है? तो यह हो जाएगा प्रमस्तिष्क हो जाएगा, प्रमस्तिष्क। अगला प्रश्न है ग्राम सभा संबंधी प्रावधानों का उल्लेख किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? तो ग्राम सभा संबंधी प्रावधानों का जो उल्लेख है, अनुच्छेद जो किया गया है वह 243 के एक में किया गया है।
अगला प्रश्न है कि संविधान के संविधान के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की संकल्पना किस देश के संविधान से लिया गया है? यानी संयुक्त अधिवेशन जो है यह लिया गया है ऑस्ट्रेलिया देश के संविधान से, ऑस्ट्रेलिया देश के संविधान से लिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है कि उच्चतम न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट का अभिलेख न्यायालय का उल्लेख संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? तो उच्चतम न्यायालय का अभिलेख न्यायालय का उल्लेख संविधान के अनुच्छेद 129 में किया गया है। और सर्वोच्च न्यायालय देश में एक होगा, इसका स्थापना अनुच्छेद 124 में बताया गया है। और हाई कोर्ट के बारे में 214 के बारे में बताया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है कि भारतीय संघ के पदाधिकारियों को मिलने वाले वेतन, भत्ते तथा पेंशन आदि का उल्लेख संविधान के किस अनुसूची में किया गया है? तो यह किया गया है दूसरी अनुसूची में, दूसरी अनुसूची में किया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है कि राजभाषा का उल्लेख संविधान के किस भाग में किया गया है? तो राजभाषा का जो उल्लेख है भाग 17 में किया गया है, 15 में निर्वाचन है, 18 में आपात उपबंध है और 20 में संवैधानिक जो संशोधन किया जाता है वह बस भाग 20 में, अनुच्छेद 368। नेक्स्ट प्रश्न है कि संविधान की प्रस्तावना में निम्न में से क्या उल्लेखित नहीं है? तो संविधान की प्रस्तावना में जो धार्मिक न्याय की बात है वो नहीं कही गई है, जबकि सामाजिक न्याय, आर्थिक न्याय और राजनीतिक न्याय की बात कही गई है। नेक्स्ट प्रश्न है कि संविधान के किस अनु-, किस संशोधन के द्वारा सहकारी समितियां शब्द जोड़ी गई? संविधान के किस संशोधन के द्वारा सहकारी समितियां शब्द जोड़ी गई? तो यह जोड़ा गया संतानवेवां संविधान संशोधन 2011 में। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस संस्तुति पर भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य को शामिल किया गया? तो यह शामिल किया गया था स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश पर। अनुच्छेद जो मौलिक कर्तव्य है अनुच्छेद 51 के कम में है, भाग 4 के कम में है, जो रूस देश के संविधान से लिया गया है। अगला प्रश्न है कि भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग कैसी प्रक्रिया है? भारत के राष्ट्रपति पर जो महाभियोग लगता है अनुच्छेद 61 के तहत, जो अमेरिका देश के संविधान से लिया गया है, यह जो प्रक्रिया है अर्ध न्यायिक प्रक्रिया है, अर्ध न्यायिक प्रक्रिया है। और जो इनको राष्ट्रपति पर महाभियोग लगने से पहले इनको 14 दिन पहले सूचना दी जाती है। नेक्स्ट प्रश्न है कि पंचायत चुनाव कराने हेतु निर्णय किसके द्वारा लिया जाता है? पंचायत चुनाव कराने हेतु निर्णय जो लिया जाता है वह राज्य सरकार के द्वारा लिया जाता है। अगला प्रश्न है कुरु महाजनपद, तो कुरु महाजनपद की राजधानी पूछ रहा है, तो कुरु महाजनपद की राजधानी इंद्रप्रस्थ थी। दोस्तों महाजनपद पूछे तो इसकी संख्या 16 है। महाजनपद की हमकी जानकारी कहाँ से मिलती है हमको? तो अंगुत्तर निकाय से मिलती है। एक और पुस्तक है भगवती सूत्र से प्रदान होती है, याद रखिएगा दोस्तों।
नेक्स्ट प्रश्न है कि भगवान बुद्ध के गृह त्याग का प्रतीक क्या था? तो भगवान बुद्ध के गृह त्याग का जो प्रतीक था वह घोड़ा था, घोड़ा। नेक्स्ट प्रश्न है कि गहरवाल वंश का संस्थापक कौन था? तो गहरवाल वंश का संस्थापक चंद्रदेव था। नेक्स्ट प्रश्न है कि दीवान एक खैरात नामक विभाग जो था किस शासक से संबंधित था? तो दीवान एक खैरात जो था यह फिरोज शाह तुगलक के द्वारा शुरू किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न है कि एकाश्म गोलाकार स्तंभ निर्माण विधि, एकाश्म गोलाकार स्तंभ निर्माण विधि किस काल की विशेषता का उदाहरण है? तो यह इसका सही उत्तर हो जाएगा मौर्य काल का। नेक्स्ट प्रश्न है कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद कहाँ है? कुव्वत उल इस्लाम जो मस्जिद है वह दिल्ली में है। कहाँ है? दिल्ली में है। नेक्स्ट प्रश्न है कि सिंधु काल में सीसा निम्नलिखित में से कहाँ से आयात किया जाता था? सिंधु काल में सीसा कहाँ से आयात किया जाता था? तो यह किया जाता था ईरान से। सिंधु काल में सीसा जो था वह ईरान से इसका आयात किया जाता था। नेक्स्ट प्रश्न है कि सूची एक को सूची दो से मिलान करना है, सुमेलित करना है। शिशु शिशु वध प्रतिबंध, तो शिशु शिशु वध प्रतिबंध लॉर्ड वेलेजली के समय में हुआ था, सही है। सती प्रथा पर प्रतिबंध लॉर्ड विलियम बेंटिंक, ये भी सही है। दास प्रथा पर लॉर्ड एलनबरो और हिंदू विधवा पुनर्विवाह लॉर्ड कैनिंग, ऑप्शन नंबर इसका ए सही हो जाएगा। सभी आमने सामने सही सम्मिलित किया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष जो थे वह बदरुद्दीन तैयब जी थे, बदरुद्दीन तैयब जी थे। नेक्स्ट प्रश्न है कि पूना सार्वजनिक सभा के संस्थापक निम्न में से कौन से थे? पूना सार्वजनिक सभा के संस्थापक महादेव गोविंद रानडे को माना जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि इनाम कमीशन की स्थापना, सॉरी, इनाम कमीशन की स्थान किस गवर्नर जनरल के समय में हुआ था? इनाम कमीशन की स्थापना ही होगा, ठीक है। इसकी स्थापना किस गवर्नर जनरल के समय में हुआ था? तो ये हुआ था लॉर्ड डलहौजी के समय में, और लॉर्ड डलहौजी 1848 से लेकर 1856 तक रहा था। नेक्स्ट प्रश्न, चलिए स्मरणीय तथ्य देख लेते हैं। तुगलक वंश, तुगलक वंश के संस्थापक गयासुद्दीन तुगलक, गयासुद्दीन तुगलक का उत्तराधिकारी मोहम्मद बिन तुगलक। मोहम्मद बिन तुगलक मध्यकालीन सभी सुल्तानों में सबसे योग्य, शिक्षित एवं विद्वान था। इसे स्वप्नशील, पागल और रक्त पिपासु भी कहा गया है। कृषि क्षेत्र के विकास हेतु इसने अमीर एक कोही विभाग की स्थापना की थी, मोहम्मद बिन तुगलक ने ही। मोहम्मद, मोहम्मद बिन तुगलक अपनी राजधानी दिल्ली से स्थानांतरित करके देवगिरी स्थापित किया तथा इसका नाम दौलताबाद रखा। सर्वप्रथम सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन इसी के द्वारा किया गया था।
नेक्स्ट प्रश्न है कि सर एडवर्ड थॉमस ने मोहम्मद बिन तुगलक को प्रिंस ऑफ मनियर्स कहकर पुकारा है, सर थॉमस एडवर्ड थॉमस ने। और इसी के शासनकाल में मोरक्को यात्री इब्न बतूता भारत आया था। इसने जैन धर्म के प्रसिद्ध संत जिन प्रभु सूरी को सम्मानित किया। ब्राह्मणों पर जजिया कर लागू करने वाला पहला मुसलमान शासक फिरोज शाह तुगलक हुआ। और सल्तनत काल में उधार दिए गए धन का हिसाब रखने वाले व्यक्ति को मजुमदार कहा जाता था। चलिए, एक तरफ विभाग है, एक तरफ से संबंधित सुल्तान है। दीवान ए अर्ज बलबन के द्वारा शुरू किया गया था। दीवान ए अर्ज सैन्य विभाग था। दीवान ए मुस्तखराज अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा शुरू किया गया था। दीवान ए कोही मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा कृषि विभाग था। दीवान ए खैरात फिरोज शाह तुगलक के द्वारा शुरू किया गया था। दीवान ए बंदगान फिरोज शाह तुगलक के द्वारा शुरू किया गया था। दीवान ए इस्तिहाक फिरोज शाह तुगलक के द्वारा ही शुरू किया गया था। चलिए सत्रह नंबर सेट देखते हैं कि निम्नलिखित में कौन सा राज्य पड़ोसी देश भूटान के साथ सीमा साझा करता है। भूटान की राजधानी थिम्पू है, मुद्रा वहाँ का न्यूक्लियर ट्रम है। इसमें से बताना है कौन सा राज्य असम, पश्चिम बंगाल और अरुणाचल प्रदेश, यह सभी भूटान से साथ, भूटान के साथ सीमा साझा करता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि अरावली पहाड़ी के पश्चिमी छोर से निम्न में से कौन सी नदी निकलती है? तो पश्चिमी छोर से लूनी और माही, लूनी और माही नदी निकलती है। नेक्स्ट प्रश्न है कि सैडल पिक की अवस्थी, सैडल पिक की जो अवस्थी है वह उत्तरी अंडमान में है, उत्तरी अंडमान में अवस्थित है सैडल पिक। नेक्स्ट प्रश्न है कि दिए गए विकल्पों में कौन कृष्णा की सहायक नदी नहीं है? तो कृष्णा की जो सहायक नदी है नहीं है वह पेनगंगा नहीं है, पेनगंगा नहीं है, जबकि अमरावती, मूसी और पंचगंगा यह कृष्णा की सहायक नदी है। नेक्स्ट प्रश्न है कि भारत में किस क्षेत्र में अत्यधिक असिंचित क्षेत्र, असिंचित खेती की जाती है? भारत के किस क्षेत्र में अत्यधिक असिंचित खेती की जाती है? तो यह खेती दक्कन के पठार की तरफ की जाती है। नेक्स्ट प्रश्न है कि उत्तरी मैदानों में चलने वाली गर्म और शुष्क हवाएं जो पंजाब से लेकर बिहार तथा दिल्ली से पटना के बीच में तीव्र होती है उसको लू कहा जाता है। लू नॉर्वेस्टर ऐसे न्यूजीलैंड में चलता है, भारत में भी चलता है, ठीक है, नॉर्वेस्टर न्यूजीलैंड में चलता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन सी विशेषता है विकासशील या विकसित देशों में समान नहीं होती है? कौन सी विशेषता है? तो जो विशेषताएं हैं तकनीकी उन्नति या विकासशील और विकसित देशों में समान नहीं होती है। नेक्स्ट प्रश्न है कि जीएसटी किस प्रकार का कर है? तो जीएसटी यानी गुड्स एंड सर्विस टैक्स जो है, वस्तु एवं सेवा कर, यह एक प्रकार का अप्रत्यक्ष कर है। और सबसे पहले उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में फ्रांस में यह कर जीएसटी लागू हुआ था। भारत में 2017 में इसको लागू किया गया। नेक्स्ट प्रश्न है कि सार्वजनिक क्षेत्र में विनिवेश को क्या कहते हैं? तो सार्वजनिक क्षेत्र में विनिवेश को निजीकरण कहते हैं, निजीकरण कहते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि आय और उपभोग में किस प्रकार का संबंध है? तो आय और उपभोग में प्रत्यक्ष संबंध है, प्रत्यक्ष संबंध है।
नेक्स्ट प्रश्न है कि स्थलीय हरे पौधे की पत्तियों से कितनी मात्रा में उपलब्ध सौर ऊर्जा को खाद्य ऊर्जा में परिवर्तित किया जा सकता है? स्थलीय हरे पौधे की पत्तियों से कितनी मात्रा में उपलब्ध सौर ऊर्जा को खाद्य ऊर्जा में परिवर्तित किया जा सकता है? तो केवल एक प्रतिशत को किया जा सकता है। नेक्स्ट प्रश्न है, कैल्शियम कार्बाइड का उपयोग हरे फलों को पकाने के लिए किया जाता है क्योंकि यह क्या बनाता है? तो यह एसिटिलीन बनाता है, इसी कारण। नेक्स्ट प्रश्न है कि एन कोष में अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होती है? तो एन कोष में इलेक्ट्रॉन की अधिकतम संख्या जो होती है वह बत्तीस होती है एन कोष में। नेक्स्ट प्रश्न है कि आधुनिक आवर्त सारणी के उस समूह का नाम बताएँ जिसमें ऐसे तत्व भी हैं जो सभी गैस है, जो सभी गैस है, तो समूह हो जाएगा आपका अठारह। समूह अठारह जो है इसमें जो जितने जितने भी तत्व हैं सभी गैस हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि प्रेरक वह रासायनिक पदार्थ होते हैं जो जल में घुलकर मुक्त करते हैं। तो प्रेरक वे रासायनिक पदार्थ होते हैं जो जल में घुलकर क्या करते हैं? तो ओ एच माइनस आयन बनाते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि स्थितिज ऊर्जा के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो स्थितिज ऊर्जा क्रियाशील ऊर्जा है। ऊंचाई में परिवर्तन होने पर स्थितिज ऊर्जा में परिवर्तन नहीं होता है। स्थितिज ऊर्जा संचित ऊर्जा नहीं है, सभी असत्य है। इसमें से बताना था कि सत्य इसमें से कौन नहीं है, सभी असत्य है। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, इसमें से सभी असत्य हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन सी तरंग अनुप्रस्थ तरंग नहीं है? अनुप्रस्थ तरंग, अनुप्रस्थ में प्रकाश आता है तो पूछ रहा है कौन इसमें से नहीं है, तो 26 का जो सही उत्तर हो जाएगा सर्पिलाकार स्प्रिंग से उत्पन्न जो तरंगे होती है वह अनुप्रस्थ तरंगे नहीं होती है। नेक्स्ट प्रश्न है कि भारत का प्रथम निर्यात उपयोग उपयोगीकरण क्षेत्र ई पी जेड का सृजन हुआ था, तो ई पी जेड का जो सृजन हुआ था वह हुआ था कांडला गुजरात में। नेक्स्ट प्रश्न है कि भारतीय पंचवर्षीय योजनाओं का प्रमुख जो मुख्य उद्देश्य है वह क्या है? तो भारतीय पंचवर्षीय योजनाओं का जो मुख्य उद्देश्य है वो इसका सही उत्तर हो जाएगा स्वावलंबन एवं विदेशी सहायता पर निर्भरता कम करना। नेक्स्ट प्रश्न है कि भारतीय चरागाह एवं चारा अनुसंधान संस्थान स्थित है। भारतीय चरागाह एवं अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो यह झांसी में है, झांसी में स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न है कि संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किसी व्यक्ति के विदेश यात्रा के अधिकार को संरक्षण प्रदान करता है? तो अनुच्छेद 21 करता है, प्राण एवं दैहिक की स्वतंत्रता, ठीक है। अगला प्रश्न है कि सेवा के अधिकार की अवधारणा सर्वप्रथम किस देश में प्रारंभ हुई थी? सेवा के अधिकार की अवधारणा सर्वप्रथम ब्रिटेन देश में प्रारंभ हुई थी। नेक्स्ट प्रश्न है कि भारत के राष्ट्रपति अपने शक्तियों का उपयोग करते हैं। भारत के राष्ट्रपति अपने शक्तियों का उपयोग जो करते हैं यह सीधे अथवा अपने अधीनस्थ अधिकारियों के द्वारा करते हैं।
नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन एक गैर संवैधानिक निकाय है? तो गैर संवैधानिक निकाय आपको बताना है कौन है, तो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग हो जाएगा, केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो हो जाएगा और लोकपाल, ये सभी क्या है, तीनों आपका और गैर संवैधानिक निकाय है। ऑप्शन नंबर इसका जो हो जाएगा सी हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि जनसंख्या नियंत्रण एवं परिवार नियोजन संविधान के सातवीं अनुसूची में सूची के किस विषय का, किस सूची का विषय है? जनसंख्या नियंत्रण एवं परिवार जो नियोजन है यह समवर्ती सूची का है, समवर्ती सूची का है। नेक्स्ट प्रश्न है कि राज्य सरकार का कार्य या कार्यकारी अध्यक्ष या संवैधानिक प्रमुख कौन होता है? तो राज्य सरकार का जो कार्यकारी हो जाएंगे राज्यपाल हो जाएंगे। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस समिति आयोग ने न्याय पंचायतों के गठन की सिफारिश की थी? तो निम्नलिखित में से किस समिति या आयोग ने न्याय पंचायतों के गठन की सिफारिश की थी? तो यह किया था अशोक मेहता समिति। नेक्स्ट प्रश्न है कि एक तरफ संवैधानिक प्रावधान है, एक तरफ स्रोत है। मंत्रिमंडलीय, मंत्रिमंडलीय सरकार जो लिया गया था कहाँ से लिया गया था? तो यह ब्रिटेन से लिया गया था। केंद्र राज्य संबंध कनाडा से, आपात उपबंध जर्मनी से और मूल अधिकार अमेरिका से। एक दूसरे के सामने जो मिलान है सभी सही है। नेक्स्ट प्रश्न है कि सल्तनत काल में राजस्व विभाग का प्रमुख क्या कहलाता था? सल्तनत काल में राजस्व विभाग का जो प्रमुख होता था उसको वजीर कहा जाता था। और नेक्स्ट प्रश्न है कि चार बाग बनाने की परंपरा की शुरुआत यह अकबर के समय में ही हुआ था। अगला प्रश्न है कि मंदसौर अभिलेख निम्न में से किस शासक से संबंधित है? मंदसौर अभिलेख का संबंध यशोवर्मन से है। अगला प्रश्न है कि ह्वेन सांग के संबंध में कौन सा कथन गलत है? कौन सा कथन गलत है? तो ह्वेन सांग के शासन, ह्वेन हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया, सही है। इसका भ्रमण वृत्तांत सियुकी में वर्णित है, सही है। और ह्वेन सांग ने बुद्ध की प्रतिमा के साथ साथ सूर्य एवं शिव की प्रतिमाओं का भी पूजन किया, सभी सत्य है। नेक्स्ट प्रश्न है कि सैंधव सभ्यता के प्रमुख स्थल रोपड़ जो है किस नदी के किनारे स्थित है? रोपड़ जो है यह सतलज नदी के किनारे अवस्थित है। नेक्स्ट प्रश्न है कि उत्तरकालीन मुगल सम्राट में सर्वाधिक समय तक किसने शासन किया? तो उत्तरकालीन मुगल सम्राट में सर्वाधिक जो शासन किया था वह शाह आलम द्वितीय ने किया था। नेक्स्ट प्रश्न है कि प्रमुख जैन तीर्थंकरों में अरिष्टनेमी बाईसवें का प्रतीक चिन्ह क्या था? तो अरिष्टनेमी जो बाईसवें का जो, जो प्रतीक चिन्ह था वह था आपका शंख। नेक्स्ट प्रश्न है कि लंगर व्यवस्था को किस सिख गुरु ने अस्थायी बना दिया? तो यह बना दिए थे गुरु अंगद। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित गवर्नर जनरल में से किसने राजकीय कोषागार को मुर्शिदाबाद से हटाकर कलकत्ता लाया? तो यह लाया था वारेन हेस्टिंग्स ने। नेक्स्ट प्रश्न है कि पहली बार स्वराज शब्द का प्रयोग कब किया गया? तो पहली बार स्वराज शब्द का जो प्रयोग किया गया था वह किया गया था 1906 ईस्वी में। नेक्स्ट प्रश्न है कि आर्थिक सहयोग और विकास संगठन का मुख्यालय कहाँ है? तो आर्थिक सहयोग एवं विकास संगठन का जो मुख्यालय है वह आपका पेरिस में है। और उनचासवीं समानांतर रेखा किन दो देशों के अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा है? तो उनचासवीं समानांतर रेखा जो है वह यूएसए और कनाडा की है। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन मूल राशि नहीं है? तो मूल राशि की संख्या सात है, उसमें से बताना है कौन नहीं है। तो मूल राशि जो है इसमें से आपका आयतन जो है वह मूल राशि नहीं है, जबकि ताप द्रव्यमान और ज्योति तीव्रता है। चलिए स्मरणीयता देखते हैं। सैयद वंश, सैयद वंश के संस्थापक खिज्र खां था। इसने रैयत ए आला की उपाधि धारण की थी। लोधी वंश का संस्थापक बहलोल लोधी। 1504 में सिकंद आगरा शहर की स्थापना की सिकंदर लोधी ने। इसने मुसलमानों को तजिया निकालने एवं मुस्लिम महिलाओं को मजार पर जाने पर प्रतिबंध किया था। इसने गुलरुखी शीर्षक से फारसी कविताओं की रचना की थी। सल्तनत काल में अंतर्राष्ट्रीय बंदरगाह के रूप में प्रसिद्ध केवल था। चलिए विजयनगर साम्राज्य, विजयनगर साम्राज्य के संस्थापक हरिहर एवं बुक्का, स्थापना 1336। विजयनगर की राजधानी हम्पी। इस वंश के शासक बुक्का प्रथम ने देवमार्ग प्रतिस्थापक की उपाधि धारण किया। और देवराय प्रथम ने देवराय के प्रथम के शासनकाल में इटली यात्री निकोलो कांटी विजयनगर आया था। और देवराय द्वितीय के शासनकाल में फारसी राजदूत अब्दुल रजाक विजयनगर आया था। और देवराय द्वितीय को जग बेटकर की संज्ञा दी गई। और कृष्णदेव राय के शासनकाल में पुर्तगाली यात्री डोमिगोस डोमिगेस डोमी डोमिगोस पायस विजयनगर आया था। और कृष्णदेव राय के शासनकाल में पुर्तगाली यात्री बारबाडोस विजयनगर आया था। और अच्युत राय के शासनकाल में पुर्तगाली यात्री नूनिज विजयनगर नगर आया था। और मुगल शासक बाबर ने अपनी आत्मकथा में कृष्णदेव राय को भारत का सबसे शक्तिशाली राज्य बताया। और कृष्णदेव राय के दरबार में तेलुगु साहित्य के प्रसिद्ध कवि रहते थे, जिन्हें अष्टदिग्गज कहा गया। और विजयनगर साम्राज्य के पतन का कारण तालीकोटा का युद्ध जो हुआ था तेईस जनवरी पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी को। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन से घटक जलवायु परिवर्तन का मुख्य कारण है? तो प्रदूषण, ओजोन क्षरण, ग्रीन हाउस गैस, इसमें से सभी जो है वह जलवायु परिवर्तन का मुख्य कारण है। नेक्स्ट प्रश्न है क्योटो प्रोटोकॉल को किस वर्ष यूएनएफसीसी के द्वारा स्वीकार किया गया? यूएनएफसीसी के द्वारा स्वीकार किया गया तो ये किया गया था उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी में।
नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित प्रश्नों को सही सुमेलित करना है। सिमलीपाल अभ्यारण्य उड़ीसा में है, सही है। गिर राष्ट्रीय उद्यान जो है गिर या गुजरात में, कहाँ है? गुजरात में है। और जिम कार्बेट जो है उत्तराखंड में है। सरिस्का, सरिस्का जो है वह राजस्थान में है, कहाँ है? राजस्थान में है। तो यहाँ पर आपको मिलान करना है। तो सिमलीपाल उड़ीसा में सही है, सिमलीपाल उड़ीसा में सही है, गिर गुजरात में हो जाएगा, जिम कार्बेट, जिम कार्बेट उत्तराखंड में सही है, और सरिस्का जो है यह हो जाएगा सरिस्का उत्तर प्रदेश में हो जाएगा, सरिस्का उत्तर प्रदेश में हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इसका मिलान सही है। नेक्स्ट प्रश्न है कि सत्य फल किससे विकसित होता है? यानी सत्य फल का जो निर्माण होता है वह अंडाशय से होता है, और सत्य फल का निर्माण बीजा बीजांड से होता है, असत्य फल का निर्माण बीजांड से होता है। नेक्स्ट प्रश्न है कॉड लीवर तेल मुख्य रूप से किससे संबंधित है? कॉड लीवर तेल जो है मुख्य रूप से किससे संबंधित है? तो यह विटामिन डी से है। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्न से किसे प्रोटीन कारखाना कहा जाता है? प्रोटीन का कारखाना राइबोसोम को कहा जाता है, प्रोटीन का प्रोटीन फैक्ट प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है, ठीक है, कारखाना कहा जाता है। और माइटोकॉन्ड्रिया को पावर हाउस ऑफ सेल कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि वह जीव विज्ञान जिसमें केंद्रक झिल्ली का अभाव होता है उसे क्या कहा जाता है? तो केंद्रक झिल्ली का जो अभाव होता है उसको प्रोके प्रोकैरियोटिक कहा जाता है, प्रोकैरियोटिक कहा जाता है। दो प्रकार का होता है कोशिका, यूकैरियोटिक और प्रोकैरियोटिक, ठीक है। तो प्रोकैरियोटिक जो होता है उसमें केंद्रक झिल्ली का अभाव होता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन संश्लेषित कौन संशोधित भूमि तना भूमिगत तना का एक उदाहरण है? तो संशोधित भूमिगत तना का उदाहरण इसमें से कौन हो जाएगा? तो हो जाएगा आलू हो जाएगा, आलू। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन सा कथन फ्लोएम के बारे में सही है? फ्लोएम के बारे में तो दोस्तों फ्लोएम जो होता है वह फोटोजेनिक उत्पादों का परिवहन करता है, यानी खाद्य पदार्थों का परिवहन करता है।